6 साल पहले की बात हैं, एक लड़का था, वो अपने घर से दूर रहकर पढ़ाई करता था, उस लड़के का सपना था कि एक दिन वो एक ऐसा काम करेगा कि सभी उसे याद रखे, वो लड़का खुद की एक पहचान बनाना चाहता था, वो पैसे के साथ साथ नाम भी कमाना चा पहता था, एक दिन उसे फेस्बुक पर एक लड़की की फ्रेंड रिक्वेस्ट आई, उसने उस लड़की की रिक्वेस्ट एकसेप्ट कर ली, फिर दोनों फेस्बुक पर चेटिंग करने लगे, पहले तो लड़के को लगा कि ये कोई लड़की नहीं बलकि लड़का है, लड़की ने लड़की से कहा, मुझे सक हो रहा है कि तुम एक लड़का हो, अगर तुम एक लड़की हो तो मुझे तुम्हारी आवाज सुननी है, मुझे फोन करो मैं तुम्हारी आवाज सुनना चाहता हूँ, ये कहते ही लड़की कुछ देर बाद ओफलाइन हो गई, फिर एक दिन अचानक लड़की ने लड़के को कॉल किया और कहा, पहचाना मुझे, लड़की ने जवाब दिया, नहीं, कौन हो तुम, लड़की ने फिर से कहा, मैं वही लड़की हूँ जिससे तुम फोन पर बात करना चाहते थे, लड़की ने लड़की को पहचाना और कहा, इसे ही सालों तक दोनों की बाते होती रही और दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करने लगे। अगर मेरी वजह से तुम्हे कभी भी तकलीफ हो और अगर मुझसे दूर रहकर तुम्हे खुशी मिलती हो, तो फिर तुम मुझे छोड कर चली जाना। लेकिन लड़की हमेशा बोलती थी मुझे तुम्हारे साथ रहना है। मैं तुम्हे छोड कर नहीं जाऊंगी कभी भी। ठीक ऐसे ही एक साल बीट गया, वक्त के साथ साथ लड़की बदलने लगी, वो दुसरों से बाते करने लगी, बाते छुपाने लगी और जूट बोलती रही, लड़के को ये सब बिलकुल भी पसंद नहीं था, लड़का उसे बोलता रहता था, कभी मुझसे जूट मत बोलना क्योंकि जब कोई जूट बोलता है, तो धोके जैसा लगता है, इसलिए तुम कभी भी जूट मत बोलना, लेकिन लड़की पहले से बदल चुकी थी, उसे कुछ फर्क नहीं पड़ता था, कि लड़का क्या सोचेगा उसके बारे में, लड़की दूसरे लड़कों से बाते क काहता था, उसके लिए वो लड़की अपने जान से भी जादा कीमती हो गई, धीरे धीरे लड़की उससे कम बात करने लगी, लड़की के घरवालों को इसके बारे में पता चल गया, लड़की का फोन आना कम हो गया, लड़का उसे फोन भी नहीं कर सकता था क्यूंकि के फोन से लड़के से बात किया करती थी अचानक लड़की का फोन आना एकदम से बंध हो गया दो महीने बीट गए लड़का बहुत चिंता कर रहा था इसलिए न चाहते हुए भी उसने लड़की को फोन किया लड़की की मा फोन उठाया लड़के ने लड़की के बारे में प आज के बाद फोन मत करना। लड़की लड़के को अब बहुत कम फोन करती थी। एक दिन लड़की ने फोन किया और कहा तुम हमेशा मुझे खुश देखना चाहते हो न और तुम कहते थे कि तुम मेरे खुशी के लिए कुछ भी करोगे। लड़की ने कहा में तुम्हारी खुशी चाहता हूँ लेकिन तुम ये क्यूं पूछ रही हो। तो लड़की ने कहा मुझे अब तुम्हारी जरुरत नहीं है। मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। इसलिए मेरी खुशी के लिए मुझे छोड़ दो। लड़की ने कह क्या हुआ, तुम ऐसा क्यूं बोल रही हो, अगर मुझसे कोई गल्ती हुई है तो फिर मुझे माफ कर दो, लेकिन मुझे छोड़ कर मत जाओ, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह पाऊंगा, लड़की नहीं मानती है, लड़का फिर बोलता है, ठीक है तुम मुझे छोड़ कर ज क्योंकि जब भी मैं तुम्हें फेस्बुक पर देखूंगा तो तुम्हारी बहुत याद आएगी। लड़की ने फिर से लड़की से पूछा मुझे छोड़ने की कोई वजह तो बता कर जाओ। लड़की ने कहा, मैंने कहा न मुझे तुम्हारी कोई जरुरत नहीं है। अगर तुम मुझे सच में प्यार करते हो, तो छोड़ दो मुझे। ये कहकर लड़की फोन काच देती है। लड़की ने उसे फेस्बुक से भी ब्लॉक कर दिया। लड़का परेशान होकर रोने लगा। लड़की ने अपनी पढ़ाई छोड़ दी और अपने घर वापस आ गया। लड़का बहुत बदल गया। वो किसी से अच्छे से बात नहीं करता था। तही घूमने नहीं जा गई। इसी याद में वे पल-पल मरता रहा।